Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन, जो आपका पर्यावरणीय प्रदेश है, उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे आज। और चलिए बिना देरी के हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ताप के आधार पर पृथ्वी को कितने कटिबंध क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? ताप के आधार पर पृथ्वी को कितने कटिबंध क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? तो कितने क्षेत्रों में विभक्त किया है? तीन कटिबंध क्षेत्रों में। और कौन-कौन से? उष्ण कटिबंध, शीत कटिबंध और शीतोष्ण कटिबंध। तो देखिए इसमें जो डायग्राम से देखते हैं, ये जो ब्लू पार्ट है आपका, इस ये जो धरती का जो ब्लू पार्ट से शो कर रखा है, ये क्या है? शीत कटिबंध है। ये उत्तरी ध्रुव पर है और ये दक्षिणी ध्रुव पर। और ये कहाँ तक है? ये आपका जो ध्रुवीय सर्किल है, ध्रुवीय वृत्त है, उनमें साढ़े छियासठ डिग्री तक, 90 डिग्री से 90 डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री तक का जो सर, सर्कल बनता है, ये जो ध्रुवीय वृत्त बनता है, उसमें क्या आते हैं? शीत कटिबंध आते हैं। और साढ़े छियासठ डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री, जहां पर सूर्य की कभी भी देखिए उष्ण कटिबंध जो होता है, जो भूमध्य रेखा के दोनों तरफ होता है, ये कौन सी है? भूमध्य रेखा है, जो हमारी धरती को मध्य से, भूमि के मध्य से की जो रेखा है वो क्या कहलाती है? भूमध्य रेखा है। तो भूमध्य रेखा के जो कर्क रेखा और मकर रेखा तक का क्षेत्र है, यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की तरफ, उत्तरी अक्षांश की तरफ, और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश की तरफ जो रेखाएं बनती हैं, यानी कर्क रेखा और मकर रेखा। देखिए यहाँ पर, यहाँ तक ही सूर्य की सीधी या लंबवत किरणें पड़ती हैं, अन्यथा बाकी जो क्षेत्र हैं पृथ्वी के, उनमें कभी भी सीधी किरणें नहीं आती हैं। और ये यही कारण है कि ये जो क्षेत्र होता है सबसे गर्म होता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं, इस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहते हैं। इससे जस्ट जो पास वाला है वो शीतोष्ण कटिबंध है, जैसे ये कर्क रेखा से आर्कटिक रेखा तक। तो ये जो हल्के पीले कलर से दिखाया गया है शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र है, और ये दक्षिण वाला क्षेत्र है, दक्षिण का शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है इसको, जो मकर रेखा से अंटार्कटिका रेखा तक है। तो अपनी समझ, तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पे जो हिस्सा है बीच वाला, ये सबसे ज्यादा गर्म होगा, और जो ध्रुवीय क्षेत्रों का, यहाँ पर सूर्य की किरणें सीधी नहीं पहुंचती हैं, यहाँ पर छह महीने के दिन और छह महीने के रातें होती हैं। तो इन दोनों क्षेत्रों के बीच में क्या है, शीत और उष्ण कटिबंधों से मिलकर जो बनता है वो शीतोष्ण कटिबंध है। यहाँ दोनों क्षेत्रों का अपना अपना प्रभाव होता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, शीतोष्ण कटिबंध। सबसे जो ध्रुवीय क्षेत्र है वो शीत कटिबंध, और पृथ्वी के जो मध्य क्षेत्र हैं वहाँ पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं, इसलिए उसको उष्ण कटिबंध, और इन दोनों के मध्य जो होता है वो क्या कहलाता है, शीत कट शीतोष्ण कटिबंध कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
उच्च भूमि क्षेत्र में कृषि के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ क्यों नहीं हैं? उच्च भूमि क्षेत्र में कृषि के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ क्यों नहीं हैं? तो उसका कारण क्या है? तापमान अत्यधिक कम होने के कारण। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि उच्च भूमि क्या है। उच्च भूमि वो है जैसे पहाड़ी इलाके हैं, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊंचाई होने की वजह से जितना ऊँचा होता जाता है वैसे वैसे तापमान कम होता चला जाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, जितने ऊँचे क्षेत्र होंगे वहाँ पे बर्फ जमेगी, वहाँ पे जो पर्वतीय क्षेत्र आ जाएँगे, तो वहाँ ऐसी स्थिति में क्या होता है, वहाँ तापमान बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, जो कि परिस्थिति नहीं होती किसी भी कृषि के लिए। तो वहाँ पर तापमान कम होने के कारण वहाँ कृषि के लिए अनुकूल नहीं होता है। और इसी कारण वहाँ के जो लोग होते हैं वो जो वन है, वन क्षेत्र जो है थोड़ा बहुत, या फिर पशुपालन पर निर्भर होते हैं। और इसका एग्जाम्पल अगर बात करें तो उत्तर भारत में हिमालय पर्वत है, दक्षिण भारत की नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियाँ हैं, और उत्तर पूर्व भारत के पहाड़ी इलाके इसके अच्छे उदाहरण हैं। कौन कौन से? उत्तर भारत में हिमालय पर्वत आप बहुत अच्छे से परिचित हैं, दक्षिण भारत में नीलगिरी और अन्नामलाई की जो पहाड़ियाँ हैं वो भी उच्च भूमि क्षेत्र की ही उदाहरण है। उत्तर पूर्व भारत के जो पहाड़ी इलाके हैं वो भी इसके एक अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। एक बात और, जब उच्च भूमि की बात करते हैं तो आपने सुना होगा जो आपका सीढ़ी नुमा खेत होते हैं। सीढ़ी नुमा खेत आपने कहाँ देखे हैं? फोटोज में आपने निश्चित रूप से देखे होंगे। कहाँ पर देखे? जहाँ पे चाय के बागान होते हैं। जो ठंडे इलाके होते हैं वो तीव्र ढलान पर तो कुछ नहीं हो पाता, लेकिन जब वो ढलान थोड़ी सी भी कम हो जाती है तो वहाँ पर क्या सीढ़ी नुमा आकृतियाँ बनाकर खेत बनाए जाते हैं और उनमें चाय और फलों का बागान नॉर्मली लगाए जाते हैं। और देखिए उच्च भूमि जो क्षेत्र होते हैं वो हमेशा नदियों का उद्गम क्षेत्र है। नदियों का जो उद्गम क्षेत्र जो होते हैं वो हमेशा उच्च भूमि क्षेत्र ही होते हैं सामान्य तौर पे। और इसीलिए जो नदियाँ निकल रही हैं, उद्गम क्षेत्र का मतलब नदियाँ जहाँ से पैदा हो रही हैं, जहाँ से उत्पन्न हो रही हैं, है ना। तो नदियों का जो उद्गम क्षेत्र होता है वो क्या होता है? उच्च भूमि क्षेत्र ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न भूमि क्षेत्र की भूमि उपजाऊ क्यों होती है? निम्न भूमि क्षेत्र की भूमि उपजाऊ क्यों होती है? तो देखिए, नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी के जमाव से निर्मित समतल मैदानों के कारण। अब इस बात को समझते हैं। देखिए, नदियों का उद्गम कहाँ से बताया हमने? उच्च भूमि क्षेत्रों से। अब उच्च भूमि क्षेत्र से जब नदियाँ आती हैं तो अपने साथ बहुत सारी मिट्टी लेके आती हैं। वो मट्टी मट्टी क्या होती है? निम्न जो क्षेत्र होते हैं उनमें वो जमा होती रहती है। जमा होती रहती है तो वो धीरे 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 एक समतल मैदान का निर्माण कर देती है। अब चूँकि बहुत सारी जगह से, अलग अलग जगह से जब मिट्टी बहा कर लेके आई जाती है तो उसमें बहुत सारे खनिज लवण, बहुत सारी चीजें होती हैं, तो वो एक तरीके से बहुत उपजाऊ मिट्टी होती है। और उनसे जब मैदान बन जाता है तो वो कृषि योग्य क्षेत्र हो जाता है। और ऐसी स्थिति में वहाँ पर लहलाते खेतों का जो एरिया है हमारे जो भी पृथ्वी पर, वो सहारा क्या है? नदियों द्वारा जो लाई गई क्षेत्र है, जो निम्न भूमि क्षेत्र है, वहाँ पर ये है। और अपने भारत में अगर देखा जाए तो गंगा यमुना के जो मैदान है, वो इसका एक अच्छा एग्ज़ाम्पल है। और जनसंख्या के क्षेत्र से भी ये बहुत घना क्षेत्र है, क्योंकि ये समतल मैदान है, यहाँ पर सभी चीज़ें उपलब्ध होती हैं, तो इस वजह से ये जनसंख्या सघन क्षेत्र भी है, यानी यहाँ जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान को धरती धोरारी क्यों कहा जाता है? राजस्थान को धरती धोरारी क्यों कहा जाता है? तो देखिए, धोरा का मतलब क्या है? धोरा का मतलब है रेत के टीले। और आपको ये अच्छी रूप से पता है कि राजस्थान में रेत के टीले बहुत हैं, यहाँ पे मरुस्थल है, तो यहाँ पे रेत के टीले भी हैं और इन्हीं रेत के टीलों की वजह से इसको धरती धोरारी कहा जाता है, क्योंकि रेत के टीलों को ही धोरा कहा जाता है। धोरा हमारे राजस्थान भाषा में धोरा कहा जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है? रेत के टीलों के कारण इसको धरती धोरारी कहा जाता है। देखिए, मरुस्थल कई टाइप के होते हैं। मरुस्थल ठंडे मरुस्थल भी होते हैं, जैसे ठंडे मरुस्थल हमारा जो लद्दाख का एरिया है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होने की वजह से और बर्फीला क्षेत्र होने की वजह से वहाँ पर किसी भी टाइप का कोई भी वनस्पति नहीं होती है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, वो भी अपने आप में वो ठंडा मरुस्थल है। और हमारे राजस्थान का जो क्षेत्र है, पश्चिमी राजस्थान का जो क्षेत्र है, वो कैसा है? वो आपका गर्म मरुस्थल है। और मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो जीविकोपार्जन मतलब जीविका के उपार्जन यानी जीविका कमाने का जो कोई साधन है, तो सबसे ज़्यादा मुख्य जो साधन होता है वो पशुपालन का होता है। और इन गर्म प्रदेशों में जैसे ऊँट पाए जाते हैं, ठंडे प्रदेशों में यॉक पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेड़ पौधों और झाड़ियों से ढके विस्तृत भूभाग को क्या कहते हैं? पेड़ पौधों और झाड़ियों से ढके विस्तृत भूभाग को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? वन प्रदेश। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। जो पेड़ पौधों और झाड़ियों से ढक जाते हैं जो और बड़े क्षेत्र जो ऐसे हो जाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? जंगल है, वन प्रदेश है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वन प्रदेशों में रहने वाले जन समूह को क्या कहा जाता है? वन प्रदेशों में रहने वाले जन समूह को क्या कहा जाता है? कि वन प्रदेशों में रहने वाले जन समूह को क्या कहा जाता है? जनजाति कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विस्तृत चारागाह और घास के मैदान किस तापीय कटिबंध क्षेत्र में मुख्यतः पाए जाते हैं? तो देखिए, विस्तृत चारागाह और घास के मैदान किस तापीय कटिबंध क्षेत्र में मुख्यतः पाए जाते हैं? आपने देखा था कटिबंध क्षेत्र हमारे पास तीन है। कौन कौन से? उष्ण कटिबंध है, शीत कटिबंध है और शीतोष्ण कटिबंध है। तो आप बताइए किस क्षेत्र में पाए जाएँगे? देखिए, जहां पर ज्यादा उष्णता होगी, ज्यादा गर्मी होगी, वहां पर तो नहीं पाए जाएँगे, है ना, क्योंकि वहां पर तो ऐसी स्थिति होगी, वह गर्मी बहुत ज्यादा होगी, तो या तो वहां पर वर्षावन क्षेत्र बहुत ज्यादा मिलेंगे, है ना। और जहाँ शीत कटिबंध है वहां पे बर्फ ज्यादा होने के कारण वजह से वहां पे वनस्पति ही बड़ी मुश्किल से मिलेगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, कहाँ पाया जाएगा? वो पाए जाएंगे शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र में, क्योंकि वहां ना ही तो ज्यादा वर्षा होती है, ना ही ज्यादा ठंड पड़ती है। वो मध्यम वृत्ति का जो एनवायरनमेंट होता है, वातावरण होता है, वो वहाँ रहता है, तो इसलिए वहाँ पर घास के मैदान बहुत आसानी से पनपते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर अमेरिका क्षेत्र में पाए जाने वाले ऊंची घास के मैदान क्या कहलाते हैं? उत्तर अमेरिका क्षेत्र में पाए जाने वाले ऊंची घास के मैदान क्या कहलाते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, उसको याद रखिएगा। इनको कहते हैं प्रेयरी घास के मैदान। प्रेयरी घास के मैदान उत्तरी अमेरिका क्षेत्र में पाए जाते हैं, जो कि ऊंची घास के मैदान भी हैं। और इसके नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो भी इतना ही इंपॉर्टेंट है, यूरोप व एशिया में स्थित छोटी घास के मैदान क्या कहलाते हैं? यूरोप व एशिया में स्थित छोटी घास के मैदान क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? स्टेपी घास के मैदान। स्टेपी घास के मैदान में छोटी-छोटी घास पाई जाती है, लगभग एडी के अप्रोक्स, एडी जो होती है आपकी, इतनी ऊंचाई की घास नॉर्मली होती है इसमें, और ये यूरोप और एशिया में बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो इसलिए ये क्या है, स्टेपी घास के मैदान कहलाते हैं। नेक्स्ट और इस चैप्टर का अंतिम क्वेश्चन है, ये देख लेते हैं। ध्रुवीय क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को क्या कहा जाता है? ध्रुवीय क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को क्या कहा जाता है? देखिए ये लोग बहुत प्रसिद्ध हैं, फेमस हैं, एस्किमो कहते हैं इनको। एस्किमो जो हैं इग्लू में रहते हैं, और जो इग्लू आप जानते हैं बर्फ से बने हुए जो घर होते हैं उनको इग्लू कहते हैं। और दूसरा ये मछली पकड़ने के अलावा इनके पास वहाँ कोई और साधन भी नहीं है, इनका जो मुख्य भोजन है वहाँ मछलियाँ ही हैं। और यहाँ पे और जो जीव रहते हैं वो जैसे सील मछली है, वालरस है, ध्रुवीय भालू है, ये यहाँ पे रहते हैं। और एस्किमोज अपनी मित्रता की वृत्ति, मतलब इनके पास जैसे कोई बाहर का व्यक्ति चला जाता है तो उनके प्रति ये बहुत ज़्यादा मैत्रीपूर्ण व्यवहार करते हैं, इस वजह से भी ये बहुत ज़्यादा फेमस जनजाति है। तो ये जो ध्रुवीय क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को क्या कहा जाता है, निश्चित रूप से आपको याद रहेगा, एस्किमो कहा जाता है। और इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, चैप्टर फर्स्ट क्लास सेवन के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए थैंक यू।